गुद मॉर्निंग चिल्डरन, हाव आर्यू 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 आर्यू, आज मैं आपको महात्मा गांधी जी के बारे में बताने जा रहे हूँ महात्मा गांधी, father of nation, हमारे राष्ट्र पिता है he was won on 2nd of October 1869, उनका जनम 2 October को हुआ था, we celebrate this day as गांधी जिन्ती, it is the birthday of महात्मा गांधी, we call him बापु with great respect हम उने सम्मान पूर्वक बापु कहकर भी बुलाते हैं, गांधी जी ने हमारी देश को आजाद करवाया था, गांधी जी हमेशा सच्चाई की रास्ते पे चलते थे, वे कहते थे हमें कभी भी जूट नहीं बोलना चाहिए गांधी जी हमेशा साधी कपड़े पेहनते थे, वो धोती पेहनते थे, गांधी जी कुछ चर्खा चलाना भी बहुत अच्छा लगता था तो आज मैंने आपको गांधी जी के बारे में बताया, तो आज मैं आपको एनक ड्रो करना बताऊंगी, गांधी जी क्या पैनते थे, ऐसे एनक, तो मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम ड्रो करेंगे, आप कोई भी सर्कल शेप की ऐसे कैप ले सकते हो, तो मैंने ये कैप तो आपनी क्या करना है उसको रखके ऐसे ड्रो करना है टे-वारी कि थोड़ा सब देखे अपने वन फिंगर का ब्थेखे आपने एक अनाधर सरकल जो है वो ड्रो करना कि यह मैंने ट्रो कर दिया अभी यहां से हम सेंटर में डू लाइन्स पनाएंगे टू लाइन बनाने के बाद यहाँ पर हम अभी next एनक ऐसे एनक गांधी जी की एनक ऐसे एनक बनाने के बाद आपने फैबिकोर लेना है और फैबिकोर लेने के बाद आपने यह जो सरकल है वहाँ पर फैबिकोर लगाना है ऐसे आपने पूरी एनक में फैबिकोर लगा देना है अभी यह फैबिकोर लग गया है अभी मैंने दूसरी साइड भी फैबिकोर लगाऊंगी अभी यह फैबिकोर लग गया है पूरा एनक में तो हमने क्या करना है एनक को डेकोरेट करने के लिए यह मेरे पास ग्लीटर है तो आपने ग्लीटर को लेके यहाँ पर स्प्रेट करना है इससे हमारा जो यह से एनक हमने बनाई है वो क्या हो जाएगी डेकोरेट हो जाएगी बहुत सुंदर यह जो चश्मा है एनक है हमारा बन जाएगा यह ऐसे स्प्रेट करने के बाद आपने थोड़ी दिर वेट करना है यह जो फैबिकोर्ड के साथ ग्लीटर है स्टिक हो जाए हम वेट करने के बाद अभी हमारा ग्लीटर जो है वो स्टिक हो गया होगा तो अभी हमने क्या करना है इस पेपर को ऐसे लेके, किसी भी प्लेट ने, इसे आपने डाल देना है, और अभी देखो, है हमारा, ऐसे आनक, देखो, कितनी सुन्दर आनक बनगी है न, थैंक यू, have a nice day.